Hello everyone, welcome to my channel NK education. मेरे यूट्यूब चैनल पर आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। शिक्षा विभाग पटना से माध्यमिक शिक्षा निदेशालय से प्रेस विज्ञप्ति जारी हुई है, जो कि टी आर ई टू यानी बिहार लोक सेवा आयोग के द्वारा जो द्वितीय चरण के शिक्षक थे, उनके अनुशंसित जो अभ्यर्थी थे, उनकी काउंसलिंग के रिगार्डिंग यह प्रेस विज्ञप्ति जारी की गई है। उनको जो विद्यालय में योगदान देना था, उनकी चार्ज रिपोर्ट का जो समय था वह फरवरी तक दिया गया था, लेकिन उसको एक्सटेंड कर दिया गया है। जो भी किसी कारणवश अनुशंसित अभ्यर्थी जिले में काउंसलिंग नहीं करा सके हैं, वो सभी अभ्यर्थी अब काउंसलिंग करा सकेंगे। जो भी रीज़न उनके साथ रहा हो, उसको देखते हुए उनकी काउंसलिंग डेट को एक्सटेंड कर दिया गया है। बिहार लोक सेवा आयोग द्वारा द्वितीय चरण की शिक्षक नियुक्ति परीक्षा टीआरई टू के आधार पर अनुशंसित अभ्यर्थियों को जिलों में काउंसलिंग एवं तदर्थ नियुक्ति के उपरांत विद्यालयों में पदस्थापन उपरांत विद्यालय में योगदान हेतु अंतिम तिथि दिनांक उनतीस दो दो हज़ार चौबीस निर्धारित की गई थी। यानी कि उनतीस फरवरी तक आप सभी को निर्धारित समय तक अंतिम तिथि का विद्यालय में आपको योगदान देना था। पुनः विभागीय स्तर पर समीक्षा उपरांत द्वितीय टीआरई टू के तहत अनुशंसित अभ्यर्थियों के काउंसलिंग, विद्यालय में पदस्थापन एवं विद्यालय में योगदान की अंतिम तिथि दिनांक 10 तीन दो हज़ार चौबीस तक निर्धारित किया जाता है। यानी कि आपकी डेट को बढ़ाकर 10 मार्च तक कर दिया गया है। 10 मार्च 2024 तक आप अपने विद्यालय में योगदान दे सकते हैं। ये एक अच्छी अपॉर्चुनिटी है। हो सकता है बहुत से टीचर्स थे, उनका कई कई जगह उनको कई विकल्प के आधार पर, मान लीजिए उन्होंने P R T, T G T, P G T सभी में भरा था और उनको चयन करने में मुश्किल थी, क्योंकि पीजीटी वाले का हो सकता है विद्यालय काफ़ी दूर था, लेकिन जो उसे टीजीटी की जगह मिली वो उसकी नज़दीक थी, तो असमंजस में थे कि टीजीटी वाली पोस्ट ली जाए या पीजीटी वाली पोस्ट ली जाए। ठीक उसी तरीके से जो अनुशंसित अभ्यर्थी थे उनकी काउंसलिंग, उनकी नियुक्ति, उन सभी को देखते हुए जो उनका पद स्थापन एवं विद्यालय में योगदान की तिथि दस तीन दो हज़ार चौबीस तक निर्धारित की जाती है। तो आप 10 तारीख तक अपना विद्यालय में योगदान दे सकते हैं। इसके बाद यह डेट एक्सटेंड नहीं होगी। इसलिए जो भी आपको विचार करना है या जो भी आपके डॉक्यूमेंट्स में कमी रह गई है, आप इतने टाइम में उसे करेक्ट कर लें और कलेक्ट भी कर लें, ताकि आप 10 तारीख तक हर कीमत पर अपने विद्यालय में योगदान दे सकें। क्योंकि ये मैंने पहले भी जो टीआरई टू के तो मोस्टली सभी टीचर्स हमारे साथ जुड़े हुए हैं। तो उन्होंने तो सभी, मैंने पहले भी जितनी भी वीडियोस बनाई थी उनमें सभी में मैंने बताया था कि आपको जब पदस्थापन लेटर मिल जाए विद्यालय में योगदान करने के लिए तो आप बिना देरी किए विद्यालय में ससमय योगदान कर दे, क्योंकि उससे आपकी सीनियरिटी तय होती है। लेकिन उसके बावजूद भी ऐसा देखने में आया है कि कुछ अभ्यर्थी हैं जिन्होंने अभी तक विद्यालय में योगदान नहीं दिया है। उन्हीं को देखते हुए विभाग ने यह फैसला लिया है कि 10 मार्च तक डेट को एक्सटेंड किया जाए, क्योंकि जो परिस्थितियाँ थी वो जेन्युइन थी, इसलिए उसको एक्सटेंड किया गया, लेकिन ये समय इसके बाद नहीं दिया जाएगा। अब जो भी परिस्थिति आपके साथ रही हो, आपको जो ये अंतिम समय दिया जा रहा है, आप इसका बिल्कुल लाभ उठाइए और समय रहते हुए आप 10 तारीख से पहले पहले, अभी भी यह ना सोचें कि हम 10 तारीख 10 मार्च तक विद्यालय में योगदान कर देंगे। अगर आपकी कोई प्रॉब्लम नहीं है तो आप जैसे ही मान लीजिए मेरा ये वीडियो आज देख रहे हैं तो आपके पास समय है आज के लिए, तो आज आज ही विद्यालय में आप योगदान कर दें। उक्त तिथि के उपरांत उनका विद्यालय में योगदान स्वीकृत नहीं किया जाएगा, क्योंकि ये दो बार हुआ है। ये जो डेट थी इसको भी बढ़ाया गया था एंड then अब इसको बढ़ाया गया है। तो अब ये वास्तविक रूप में इसीलिए किया जा रहा है क्योंकि जो जेन्युइन प्रॉब्लम थी उसको देखते हुए डेट को कर दिया, लेकिन अब बार बार नहीं होगा। 10 मार्च आपका लास्ट है, ये समझ लीजिए। इसलिए आ, हमारी यही राय होगी कि आप जैसे भी हो अपना विद्यालय में योगदान कर लीजिए, जो भी आपका मन बने, जिस भी पोस्ट के लिए बने वो आप तय कर लें, लेकिन आप 10 तारीख से पहले पहले विद्यालय में योगदान कर लें, क्योंकि ये जो लेटर है ये आज की डेट में ही जारी किया गया है, चार तीन दो हज़ार चौबीस, आज चार तारीख ही है, तो आज में ही ये जारी किया गया है, क्योंकि ऐसा संज्ञान में आया था कि अभी तक बहुत अभ्यर्थी ऐसे हैं जो किसी कारणवश, जो विशेष तौर पर अनुशंसित अभ्यर्थी हैं, उनको जिले में काउंसलिंग और नियुक्ति के उपरांत जो पदस्थापन के बाद विद्यालय में योगदान नहीं हो पाया है। तो बहुत परिस्थितियों को देखते हुए यह फैसला लिया गया है और केवल यह 10 मार्च तक ही रहेगा। तो बने रहिएगा हमारे चैनल के साथ नेक्स्ट अपडेट के लिए, क्योंकि BPSC TRE 2 से रिलेटेड आप ये ना सोचिए कि आपका जो है सिलेक्शन प्रक्रिया पूरी हो गई और अब वो नहीं, क्योंकि शिक्षा विभाग से जुड़ी हुई प्रत्येक कुछ ना कुछ जानकारी शिक्षा विभाग से आती रहती है, तो आपको हमारे चैनल पर वह मिलती रहेगी। इसलिए अगर आप पहली बार जुड़ रहे हैं तो प्लीज़ सब्सक्राइब ज़रूर कर लीजिएगा और एक लाइक ज़रूर करें। Thank you and thanks for watching.